Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक न्यू एक्सटेंशन के बारे में जिसका नाम है Multiple Offsets. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें आपको बहुत सारे चीज़ों को आप लाइव भी सीख सकते हैं। एक SketchUp का हमारा बैच लाइव स्टार्ट हो रहा है फ्रॉम सेकेंड ऑफ जुलाई, जिसकी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कंप्लीट डिटेल आप वहां पे देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप मल्टीपल ऑफसेट को डाउनलोड कहाँ से कर सकते हो। डाउनलोड करने के लिए वही आपको जाना है स्केचुकेशन पे और वहाँ पे लिखना है Multiple Offsets. यहाँ से आपको डाउनलोड करना है अपनी ऐप को और सेव करने के बाद आप इसे एक्सटेंशन मैनेजर पे जाके इंस्टॉल एक्सटेंशन पे क्लिक करके यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ओके, इंस्टॉल करने के बाद आपको मल्टीपल ऑफसेट कुछ यहाँ पे मिलेगा एक्सटेंशन में, यहाँ पे Multiple Offsets यूज़ कैसे करना है उसके बारे में बात करते हैं। तीन टाइप्स के होते हैं, कांस्टेंट, फॉर्मूला और लिस्ट। तीनों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सबसे पहले बात करेंगे कॉन्स्टेंट्स की। अब मान लो मेरे पास 10 फीट बाई 10 फीट का एक बॉक्स है, 120 इंचेस बाई 120 इंचेस। सबसे पहले हम इसको सिलेक्ट करेंगे सरफेस को, एक्सटेंशन पे जाएंगे, मल्टीपल ऑफसेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आता है सबसे पहले ऑफसेट मेथड और वो है कांस्टेंट। आप कांस्टेंट पे क्लिक करो, ओके करो। अब कांस्टेंट में क्या है, ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है समझने वाली कि नंबर ऑफ ऑफसेट कितने चाहिए। मैंने बोल दिया है 5। उन Offsets के बीच में डिस्टेंस कितना चाहिए, मैंने बोल दिया 6 इंचेस का डिस्टेंस चाहिए। इसमें है इनसाइड, आउटसाइड या बोथ, मैंने बोला अभी के लिए इनसाइड, और डिलीट फेसेस को मैंने अभी नॉक किया। फर्स्ट कंडीशन ये हो गई। ओके करोगे तो आप देखोगे फाइव फाइव के डिस्टेंस पे वो ऑफसेट लेगा। अगर मैं इसको मेजर करूं यहां से तो आप देखो यहां से यहां तक आपका 6 इंचेस, उसके बाद यहां से यहां तक आप देखोगे 6 इंचेस, फिर आपका 12 इंचेस, सिक्स सिक्स इंचेस के आपके यहाँ पे गैप आपको दिखाई देंगे। नेक्स्ट कंडीशन पे चलते हैं कि वो तो था आपका इनसाइड पे। अगर आप सेम कंडीशन को आउटसाइड पे कर देते हो, ओके करो तो ये बाहर की तरफ आएगा, फाइव फाइव के सिक्स सिक्स इंचेस के डिस्टेंस पे ऑफसेट बाहर की तरफ आ जाएगा। नेक्स्ट कंडीशन अगर आप यूज करते हो तो इसमें बोथ साइड है। अगर आप क्लिक करोगे कांस्टेंट और इसको अगर बोथ करोगे तो दोनों साइड ही ऑफसेट आएगा। नंबर ऑफ ऑफसेट आपको कितने चाहिए, मान लो मैंने इसको अब 3 कर दिया और ये मैंने कर दिया मान लो 8 इंचेस का, एंड ओके करोगे तो आपके 8 8 इंचेस के ऑफसेट दोनों तरफ आएंगे, बाहर की तरफ भी और अंदर की तरफ भी। अगर यहाँ पे आप देखोगे ये आपका 8 इंच का यहाँ पे डिस्टेंस है, आप देख पा रहे हो क्लियरली 8 इंच का आपका डिस्टेंस है यहाँ पे।
नेक्स्ट की अगर बात करें एक्सटेंशन मल्टीपल ऑफसेट में, इसमें क्या है एक चीज, वो है डिलीट फेस। मान लो मैंने इनसाइड कर दिया number of extension five and distance मैंने यहाँ पे सिक्स इंचेस का गया इनसाइड और डिलीट फेस को येस कर दिया। अगर आप अब ओके करते हो तो आप देखो वो फेसेस डिलीट कर देगा, ओनली लाइंस बनाएगा कुछ इस तरीके से, जिसको आप यूज कर सकते हो। क्लियर। उसके बाद आप इसको मल्टीपल फेसेस पे भी यूज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल ये मल्टीपल फेसेस सेलेक्ट किए यहाँ पे, मल्टीपल ऑफसेट पे यहाँ पे जाओ, कांस्टेंट, सेम चीज अगर आप यहाँ पे यूज करते हो तो आप देखोगे वो मल्टीपल फेसेस पे भी एक साथ आप इसे यूज कर सकते हो। उसके बाद आप इसे स्फेरिकल ऑब्जेक्ट पे भी यूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर यहाँ पे यूज करता हूँ मल्टीपल ऑफसेट, कांस्टेंट, ओके, और यहाँ से यूज करता हूँ इनसाइड और नंबर ऑफ करता हूँ वन और डिस्टेंस करता हूँ मान लो टू इंचेस का इनसाइड में, एंड ओके करोगे तो आप देखो इनसाइड में आपका एक ऑफसेट आ जाएगा, सारे फेसेस का अलग-अलग ऑफसेट आ जाएगा। ऐसे भी आप इसे यूज कर सकते हो। क्लियर। आप चलते हैं नेक्स्ट, जिसमें है फॉर्मूला लगा सकते हो। फॉर्मूले में क्या करना है, सिलेक्ट करो, एक्सटेंशन ऑफसेट, मल्टीपल ऑफसेट पे जाओ, फॉर्मूला, ओके। अब फॉर्मूले में क्या है कि आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, देखो नंबर कितने चाहिए, मान लो मैंने डाल दिया कि फाइव नंबर चाहिए, डिस्टेंस कितना चाहिए। अब ये जो डिस्टेंस है फर्स्ट डिस्टेंस, मान लो मैंने यहाँ पे कर दिया फर्स्ट डिस्टेंस मेरे को सिक्स इंचेस का चाहिए, इनसाइड चाहिए, वही डिलीट फेस मैंने नो किया। अब यहाँ पे ऑपरेटर, ऑपरेटर को मैंने प्लस कर दिया कि सिक्स इंचेस के बाद फोर फोर इंचेस के डिस्टेंस पे वो मल्टीपल बनाता जाए। एंड अगर मैं ओके करूंगा तो आप ये देखो यहाँ पे फर्स्ट डिस्टेंस जो ये लेगा यहाँ पे, ये देखो सिक्स इंचेस है और उसके बाद ये फोर फोर इंचेस के प्लस में करता चला गया। क्लियर है? तो आप इसे ऐसे कर सकते हो कि फर्स्ट सिक्स इंचेस, आप कंडीशन चेंज भी कर सकते हो कि आपने क्लिक किया फॉर्मूला, फर्स्ट आपने कर दिया यहाँ पे सिक्स इंचेस और फिर आपने कर दिया मल्टीपल फोर फोर इंचेस के, या फिर आपने कर दिया टू टू इंचेस के मल्टीपल, और नंबर चाहिए मेरे को यहाँ पे फिफ्टीन। ओके करोगे तो आप देखोगे टू टू इंचेस के फिफ्टीन आ गए यहाँ पे ऑफसेट। फर्स्ट वाला जो आया आपका वो सिक्स इंचेस का है और उसके बाद आप देखोगे दो दो इंचेस के आपके सारे ऑफसेट इस तरीके से आ गए हैं। उसके बाद सेकंड कंडीशन में है सेम चीज, अगर आप लेते हो मल्टीपल ऑफसेट फॉर्मूला, ये तो हो गया इनसाइड का। सेम चीज आप आउटसाइड पे भी कर सकते हो कि आउटसाइड पे चाहिए, ओके, तो उसके बाद वो आउटसाइड पे ले लेगा इस तरीके से, ये यूज कर सकते हो। थर्ड चीज में आपका आ जाता है यहाँ पे फॉर्मूला के बाद। अब बोथ करोगे तो बोथ साइड आ जाएगा जितना आपको करना है, ओके, बोथ साइड सेम लेगा, सिक्स सिक्स इंचेस का गैप दोनों साइड, फिर दो दो इंचेस का, तो वो डिस्टेंस आप अपने तरीके से वहां पे लगा सकते हो। उसके बाद आता है नेक्स्ट फॉर्मूला पे ही चलते हैं। अब ये तो हो गया प्लस का, एक होता है आपका यहाँ पे डिलीट फेस, अगर आप यस करोगे तो वो बोथ साइड पे डिलीट फेस कर देगा, ऐसे लगा सकते हो। अब एक चीज यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो आप यूज कर सकते हो, वो है मल्टीप्लाई का। मान लो मैंने नंबर कर दिया यहाँ पे फोर, डिस्टेंस किया, फर्स्ट डिस्टेंस यहाँ पे मैंने कर दिया मान लो, अ, थ्री इंचेस, उसके बाद इनसाइड किया, डिलीट फेस को नो किया, ऑपरेटर को मल्टीप्लाई किया, और जो ये किया ना इंचेस वो मैंने कर दिया मान लो यहाँ पे टू इंचेस, एंड मैं ओके अगर करता हूँ तो आप देखो इससे क्या हुआ, फर्स्ट वाला जो यहाँ पे आया वो आया आपका थ्री इंचेस, उसके बाद सिक्स इंचेस, ओ, क्या नाम है, अब इसने थ्री इंचेस के बाद यहाँ पे एक थ्री लिया, उसके बाद सिक्स कर दिया, यहाँ से यहाँ देखोगे सिक्स हो गया, सिक्स के बाद वो ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पे आप देखोगे ट्वेल्व हो गया, तो वो मल्टीप्लाई कर दिया। दोबारा समझाता हूँ, तो मैं दोबारा यहाँ पे क्लिक करता हूँ फॉर्मूला। अब मान लो मैं कर दिया फाइव, डिस्टेंस कर दिया यहाँ पे फर्स्ट वाला मान लो मैंने टू इंचेस का, और यहाँ पे मान लो मैंने ऐड और मल्टीप्लाई कर दिया टू का। फर्स्ट वाले पे ऐड होगा अगर प्लस करते हो, मल्टीप्लाई होगा सेकंड वाले पे जो हमने चूज किया हुआ है। एंड अगर आप ओके करते हो तो ये देखो ये मल्टीपल करेगा, पहले वो टू का डिस्टेंस लेगा ऑफसेट, टू के बाद फोर का ऑफसेट लेगा, फोर के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो एट इंच का, एट के बाद आप देख सकते हो सिक्सटीन इंचेस का। तो ये ऑफसेट को मल्टीपल करता जा रहा है और वो मल्टीपल ऑफसेट वहां पे आ जाएंगे। सेम चीज को आप मल्टीपल फेस पे भी यूज कर सकते हो, मल्टीपल ऑफसेट फॉर्मूला। और यहाँ पे मान लो आपने प्लस किया, कितने का आपने यहाँ पे नंबर ऑफ ऑफसेट डाला कि मान लो आपने फाइव डाला, डिस्टेंस टू टू इंचेस का और टू टू का प्लस अगर ओके करोगे तो वो उसी तरीके से आपके मल्टीपल सरफेसेस पे भी आप इसे यूज कर सकते हो। नेक्स्ट आता है यहाँ पे लिस्ट। लिस्ट में क्या होता है, आप सेलेक्ट करो यहाँ पे मल्टीपल पाथ, लिस्ट पे क्लिक करो, ओके। अब लिस्ट में क्या होता है कि इनसाइड मान लो मैंने डाला, डिलीट फेस को मैंने नो किया, ऑफसेट मैं अपनी मर्जी से डाल सकता हूँ। ऑफसेट अपनी मर्जी से मतलब जैसे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट होता है one comma two comma three comma four, मान लो मैंने डाला फर्स्ट फोर इंचेस का, उसके बाद मेरा ऑफसेट आए फाइव इंचेस का, फाइव कोमा, फिर उसके बाद मान लो मैंने कर दिया टेन कोमा, फिर कर दिया फिफ्टीन कोमा। एंड इसको मैंने एक होता है एब्सोल्यूट और एक होता है डेल्टा, ये दोनों में डिफरेंस क्या है वो बताता हूँ। ओके किया तो आप देखोगे यहाँ पे जो ऑफसेट आपका आएगा वो आप चेक करो। फर्स्ट वाला ऑफसेट आया फोर का, उसके बाद ऑफसेट आया फाइव का, उसके बाद आया टेन का और उसके बाद आया फिफ्टीन का। तो यहाँ से वो इस तरीके से ऑफसेट आया। दोबारा समझाता हूँ, क्लिक करते हैं मल्टीपल ऑफसेट लिस्ट। अब है ना यहाँ पे पहला फोर, फिर फाइव, फिर टेन। मान लो मैंने कर दिया पहला फोर, फिर आए सिक्स, सिक्स नहीं मैंने एट किया, उसके बाद मान लो मैंने यहाँ पे कर दिया ट्वेल्व और यहाँ पे कर दिया सिक्सटीन और उसके बाद कर दिया मान लो ट्वेंटी वन और कोमा कर दिया उसके बाद मान लो मैंने ट्वेंटी वन के बाद थर्टी एंड मैंने कर दिया यहाँ पे ओके। ये एक ही का गैप रखना है, ओके। तो अब अगर आप देखोगे यहाँ पे तो पहला डिस्टेंस आया फोर, फिर एट, फिर ट्वेल्व, फिर सिक्सटीन, फिर ट्वेंटी वन और फिर आया थर्टी का। तो ये डिस्टेंस आप इस तरीके से लगा सकते हो। बट दूसरी कंडीशन में क्या है कि आप अगर डेल्टा करते हो, अगर मैं ऑफसेट लेता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे डेल्टा कर देता हूँ, तो अब मैं इसकी कंडीशन को चेंज करता हूँ कि पहले मैंने थ्री किया, उसके बाद सिक्स का चाहिए, सिक्स के बाद मान लो मेरे को नाइन का चाहिए और उसके बाद ट्वेल्व का चाहिए। अब देखो अगर ओके करता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, पहले आएगा सिक्स का, पहले थ्री आया यहाँ पे, थ्री के बाद सिक्स आया, ये वाला सिक्स हो गया, ये वाला यहाँ से यहाँ नाइन हो जाएगा। सिक्स के बाद अगर आप यहाँ से चेक करोगे ये वाला डिस्टेंस नाइन हो गया, ये वाला डिस्टेंस अगर आप चेक करोगे तो ट्वेल्व हो गया। तो एब्सोल्यूट और डेल्टा में ये डिफरेंस है। एब्सोल्यूट यहीं से सारी ऑफसेट लेगा इसी लाइन से, और डेल्टा क्या करेगा उससे नेक्स्ट से वो वाला ऑफसेट लेगा कि पहले थ्री, फिर ये सिक्स, फिर ये ट्वेल्व, फिर ये फिफ्टीन, जितना भी आप वहां पे यूज करते हो। तो ये होता है डेल्टा और आपका एब्सोल्यूट में डिफरेंस। और उसके बाद है मल्टीपल ऑफसेट, आप यहाँ पे देख सकते हो लिस्ट, और आप इसे मल्टीपल फेसेस पे भी एक ही बारी में लगा सकते हो कि आपको एब्सोल्यूट चाहिए डेल्टा, उसी तरीके से आपके डिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो ये था आपका मल्टीपल ऑफसेट। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, समझ में आई है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें, और किस एक्सटेंशन के बारे में आपको फुल्ली नॉलेज चाहिए वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, किस एक्सटेंशन में मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।